नमस्कार साथियो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पे साथियो आज हम देखने वाले है स्टेट बेंक ओफ इंडिया के दमा के दार तीन मुचल फंड के बारे में मार्केट में लेकिन आज हम बात करने वाले है स्टेट बेंक ओफ इंडिया के टॉप थ्री मुचल फंड के बारे में किस के अंदर आपको ज्यादा रिटन मिलेगा अच्छा रिटन मिलेगा और दोस्तों आपके पास जितना भी अमाउट है उसमें आप बाइफर कर दीजिए थोड़ा बहुत आप मिचल फंड में डालिए बागे कामाउट फिक्स डिपूजिट में रखिए ताकि आपको एवरेज रिटन आराम से मिल सकता है आज के इस वीडियो में हम डिटेल में देखने वाले टॉप 3 कौन से मिचल फंड है उसका रिक्स क्या है रिटन क्या है ब मेरे दोस्तों सब्सक्राइब कर दो चैनल को दोस्तों यहां पर सबसे पहले आता है स्टेट बेंक ओफ इंडिया का एस बीए लार्जन मीट के फंड का नाम आपने जनरली सुनाई होगा क्योंकि यह बहुत बढ़ा फंड है बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर पैसा same return मतलब अभी तक मुक्तмен आया है तब से इसने return 17%. és 15.15 civic कि बात करें यहां पर इसने 20% चैनल का return7 का दिया है दोस्तों यहां पर हें मुटर प्लप काफी अच्छा है और इसके अंदर कर सकते हो अभी दोस्तों दूसरा वाला Όप्सन जो है मिच्यल का उसका नाम में सब्सक्राइब करना है उसके लिए तो काफी अच्छा उपसन है और स्मॉल कैप में जो इंट्रेस्ट रखते हैं कि मुझे स्मॉल कैप में इन्वेस्मेंट करना है तो बहुत ही बढ़ी अपसन है इसके अंदर ओल्टाइम रिटन की बात करें तो 25.50 का इसका रिटन है फाइ परसन यहां पर निकाल के इसने दिया है और लास्ट वन यहर की बात करें इसने 6.50 परसन निकाल के दिया है अभी दोस्तों हम आगे बात करें तो तीसरा वाला फंड है SBA Contra Direct Plant Growth ये काफी अच्छा fund है, काफी secure fund है बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर भी पैसा लगाया हुआ है इसका all time return की बात करें तो इसका all time return है 15% और last 5 year का return है 13% और last 3 साल का इसने return निकाल दिखे दिया है 31% यानि कि काफी अच्छा एक investment option है अभी दोस्तों हम बात करें तो Mitchell Fund के अंदर आपको अगर investment करना है तो दो तरीका एक तो लंसम और SIP SIP मतलब हर महीन आपको थोड़ा-थोड़ा पैसा अंदर डालना है जैसे fix हो गया 1500-2000 जितनी आपकी capacity है और लंसम मतलब एक साथ पैसा डाल दो अभी दोस्तों हम बात करें तो अगर हम 1500 रुपय हर महीने investment करेंगे तो कितना return मिलेगा दोस्तों यहां पर हम बात करें तो 1500 रुपय हम investment करते हैं और 15% return average जो return हम ऐसे तो ज्यादा है लेकिन 15% हम return calculate करते हैं अगर 5 साल तक आप 1500-1500 रुपय भरोगे तो आपका total investment हो जाएगा कितना 90,000 आपने 5 साल में 90,000 पर दिया उसके सामने आपको मिलेगा 44,500 रुपया और total return मिलेगा 1,34,000 रुपया आपको यहां पर मिलने वाला अगर यहीं scheme आपको मानों के बच्चे के लिए fund की जरूरत है पैसे के लिए और आप 15 साल के लिए continue करते हो तो आपका total investment होगा 500 के सबसे हर मेने और हम return calculate करेंगे 15% तो यहां पर total होगा 2,70,000 total आपका investment हो जाएगा और उसके सामने return आपको मिलेगा 7,45,000 और total जो आपको 15 साल पर पैसा मिलेगा वो 10,15,000 रुपया आपको मिल जाएगा यह 15 साल के बाद है अगर आपकी बेटी की साधी यहां फिर higher education के लिए और आप long tenor के investment करना चाहते हो अगर मानों के आपने 20 साल investment किया तो आपका total investment हो जाएगा 3,60,000 रुपया और उसके सामने आपको return मिलेगा 19,13,000 रुपया और total जो investment होगी वो होगी 22,30,000 रुपया मतलब यहां पे 23,00,000 रुपया जितना आपको 20 साल बाद आरम से मिल सकता है और आप retirement का plan कर रहे हो यानि कि retirement हो तो मुझे इतना पैसा मिलना चाहे मैं retire हो तब तो आप 500,500 रुपया 30 साल तक बरोगे तो आपका total investment हो जाएगा 5,40,000 रुपया और total यहां पे return मिलने वाला है वह है 99,64,000 यानि कि एक करोड टोटल जो return आपको मिलेगा एक करोड पांच लाक रुपया आपको यहां पे मिलने वाला है काफी अच्छा option है आज ही आप mutual fund चालू कर दीजे बले 1000 रुपय से करें 500 रुपय से करें यहां 1500 रुपय करें जितने आपकी capacity है उसकी सब से करिए और अच्छा return लीजे जय है जय बारत